Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं अपर्णा। आज हम बनाएंगे टमाटर की एकदम नई यूनिक रेसिपी। तो कभी भी कोई सब्ज़ी समझ में ना आए कि क्या बनाएं, तो आप ये tamatar ki sabji या फिर रेसिपी जो भी है आप देखिएगा और आप ये ज़रूर बनाएं। और बहुत ही जल्दी फटाफट बनती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो चलिए बनाते हैं। वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो हमने यहाँ पे लिए हैं तीन टमाटर और टमाटर थोड़े से गले होने चाहिए, इस तरह से बहुत ज़्यादा हार्ड टमाटर नहीं लेने हैं। और मैंने यहाँ पे तीन टमाटर लिए हैं और रूट वाला पार्ट मैंने इसका निकाल दिया है पहले ही, मैंने अच्छे से वॉश भी कर लिए हैं। और अब हम इन्हें इस तरह से दो पार्ट में कट कर लेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स ये रेसिपी आप देखना और इसका कौन सा पार्ट आपको ज़्यादा पसंद आया मुझे ज़रूर बताना। तो यहाँ पे मैंने इन्हें कट कर लिया है। अब चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक फ्राई पैन। तो पैन या फिर कढ़ाई आप ले सकते हैं, ज़्यादा टमाटर हैं तो पैन लें क्योंकि पैन थोड़ा सा फैला हुआ होता है। तो अब हम पैन में ऐड करेंगे करीब एक बड़ा चम्मच तेल, और तेल यहाँ पे सरसों का ही लेना है। और यहाँ पे अब हम टमाटर को इस तरह से इस पैन में रख देते हैं। और हीट को आप यहाँ पे मीडियम रखें या फिर लो भी कर सकते हैं बीच बीच में। और अब हम इसको ढक देंगे और ढक के हमें इसे इस तरह से फ्राई करना है। और यहाँ पे हमें ढकना इसलिए है क्योंकि टमाटर में जूस होता है और जब गर्म तेल में जाते ही ये चटकता है ना, तो आपके फेस पे ना आए, आंखों पे ना आए, इसीलिए हमें इसको ढक के इस तरह से फ्राई करना है। तो बीच में हम इसको पलट भी देंगे, एक दो मिनट बाद दोबारा से हम इसे ढक देंगे। और चाहें तो आप हीट को लो रखें या फिर लो टू मीडियम भी कर सकते हैं। और इसको हमें करीब एक से डेढ़ मिनट में पलटते रहना है। और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप मुझे ये कमेंट में बताइए कि आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, कौन सी सिटी से देख रहे हैं। और मेरी पिछली वीडियो का thank you जाता है पम्मी कौर जी बेंगलोर से, उर्मिला यादव जी हैदराबाद से, इंदू सेठ दिल्ली से और रीता सूद जी हैं लुधियाना पंजाब से। तो अब मैंने यहाँ पे देखिए करीब 10 से 15 लहसुन की कलियाँ इसमें ऐड कर दी हैं। और मैंने इसलिए पहले नहीं ऐड की क्योंकि लहसुन बहुत जल्दी पक जाता है। तो यहाँ पे अब हम थोड़ा इसमें नमक भी ऐड कर देंगे ताकि टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। तो बस हमें अब यहाँ पे हीट को लो ही रखना है। लो हीट पे हमें इस तरह से लहसुन को और टमाटर को दोनों को इस तरह से पलटते रहना है। और ये सारी चीज़ें जलनी नहीं चाहिए, इतना आप ध्यान रखें। तो हीट को आप लो ही करें तो ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि थोड़ा अगर चूक गए ना तो जल जाएगा आपका ये प्याज और लहसुन। तो हमें यहाँ पे इसको फिर से पलट देना है क्योंकि अभी अच्छे से सॉफ्ट नहीं हुए हैं, तो इन्हें हमें अच्छे से सॉफ्ट कर लेना है। और मेरी पिछली वीडियो का thank you इन्हें भी जाता है इर्ताजा जावेद पाकिस्तान से, चुमसंग नंगप्पा सिक्किम से, मुमताज़ जी हैं बंगाल से, मोना खत्री छतरपुर एमपी से, उर्मिला गटानी जयपुर से, दर्शन अलाग अमृतसर से और इकबाल सिंह हैं होशियारपुर से। Thank you so much all of you, आपका तहे दिल से शुक्रिया।
तो इस वीडियो को भी लाइक कीजिए और आप मुझे ये बताइए, आपने ये रेसिपी पहले कभी बनाई है क्या? और अगर बनाई है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और इस वीडियो का thank you किसे जाता है, ये मैं आपको अपनी अगली वीडियो में बताऊंगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको अच्छे से फ्राई कर लिया है और यहाँ पे देखिए इसका छिलका इस तरह से उतरने लगा है। तो अब ये बहुत गर्म है तो थोड़ी देर के लिए मैंने इसे रख दिया है साइड में, करीब पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिएगा, तब ये ठंडा हो जाएगा, तब हम इसका जो छिलका है आसानी से हटा सकेंगे। तो यहाँ पे आप एक फोक ले सकते हैं इस तरह से और इसका छिलका इस तरह से हम हटा देंगे। ठंडा हो जाएगा अच्छी तरह से तो आप इसका छिलका हाथों से ही उतार सकते हैं, बहुत ही आसानी से निकल जाता है। और इसका छिलका तो हमें चाहिए नहीं इस रेसिपी में, तो छिलका तो हमें इसका हटा ही देना है। तो इस तरह से हम फोक की हेल्प से इसका छिलका हटा देते हैं। ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। और अब हम इसके छिलकों को अलग हटा देंगे, फेंक देंगे। और यहाँ पे जो टमाटर बचे हुए हैं ना, इनको हम इस तरह से फोक की हेल्प से थोड़ा सा मैश कर देते हैं। और आप ये काम पोटैटो मैशर से भी कर सकते हैं या फिर आप स्पैचुला से भी कर सकते हैं, क्योंकि हमें इन्हें अच्छी तरह से मैश कर देना है। फ्रेंड्स, टमाटर की और भी रेसिपी मेरे चैनल पर हैं। अगर घर में कोई भी सब्जी नहीं है तो आप सिर्फ टमाटर से बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी बना सकते हैं और सभी बहुत ही मन से खाना खाएंगे, पेट भर के खाएंगे। तो वो सारी रेसिपी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगी, आप सर्च करके देख सकते हैं। तो अभी देखिए मैंने इसको अच्छे से मैश कर लिया है और अब हम इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है, तो बिना सब्जी दाल के भी आप इस रेसिपी के साथ पेट भर के खाना खा सकते हैं, इतनी तो मैं गारंटी से कह सकती हूँ। और बस यहाँ पे एक दो पीसेस इसमें बचे हुए हैं टमाटर के, उनको भी हम अच्छे से मैश कर लेते हैं। एकदम हमारा बहुत ही स्मूथ इसका पेस्ट बन जाना चाहिए। तो इसे हमें ग्राइंडर में ग्राइंड नहीं करना है, हमें इसे इस तरह से ही फोक से ही मैश करना है। तो बस यहाँ पे अब हम इसमें थोड़ा सा कच्चा जीरा ऐड करेंगे। कच्चे जीरे का इसमें टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। साथ ही मैंने इसमें तीन ऐड करी हैं हरी मिर्चें बारीक काट के, और एक छोटा चम्मच लिया है मैंने शेजवान सॉस। तो शेजवान सॉस के साथ ये रेसिपी का जो स्वाद है डबल हो जाता है। अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, इसकी जगह आप चिली सॉस डाल सकते हैं अगर आपके यहाँ है तो। और अब हम यहाँ पे एक बड़े साइज़ का टमाटर डाल देते हैं इसमें बारीक चॉप करके, और साथ ही हम इसमें डाल देते हैं एक चम्मच के करीब कश्मीरी मिर्च पाउडर। कश्मीरी मिर्च पाउडर तीखा नहीं होता है, लेकिन इससे कलर बहुत ही प्यारा आता है। और तीखेपन के लिए मैंने शेजवान सॉस इसमें ऐड किया है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। तो नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड करें। और थोड़ा सा मैंने इसमें लिया है चाट मसाला।
तो चाट मसाले से इसका जो स्वाद है कई लेवल ऊपर चला जाता है। तो चाट मसाला आप इसमें ज़रूर ऐड करें। थोड़ा सा हम इसमें ऐड करेंगे चिली फ्लेक्स। अगर आपको तीखा पसंद है तो आप ऐड कर सकते हैं, वरना आप इसको स्किप कर सकते हैं। और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे ऐड किया इसमें भुने जीरे का पाउडर और ढेर सारा इसमें हरा धनिया ऐड कर दें और अच्छे से इसको मिक्स कर दें। और इसमें दो चीज़ें अभी हम और ऐड करेंगे। फ़िलहाल पहले हम इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। देखिए, देखते ही आ रहा है ना मुँह में पानी। तो बहुत ही ज़्यादा चटपटी, तीखी और एकदम बस माउथ वाटरिंग रेसिपी हमारी ये बनी है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे और आधा छोटा चम्मच सरसों का कच्चा तेल। तो कच्चा तेल सरसों का इसमें बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो इसे स्किप बिल्कुल ना करें। और साथ ही मैंने यहाँ पे एक छोटा चम्मच लिया है लेमन जूस। और बस यहाँ पे हमारा चटपटा तीखा एकदम झन्नाटेदार जो tamatarkabharta बना है, बस पूछिए मत, आप खाएंगे तभी आप इसका स्वाद जानेंगे। तो इसे सर्व कीजिए और आप इसे भरता कहेंगे या फिर आप इसे चटनी कहेंगे या फिर आप इसे सालसा कहेंगे, क्या कहेंगे मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और लीजिए, बहुत ही टेस्टी हमारा tamatarkabharta तैयार है। तो अब हम इसे खाएंगे पूड़ी के साथ। मेरे पास पूड़ी रखी हुई थी तो मैं पूड़ी के साथ इसे एंजॉय करूँगी। आप इसे पराठे के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए, मुझसे तो वेट नहीं हो रहा है और मैं इसे रोटी के साथ भी खाऊंगी क्योंकि पूड़ी रोटी दोनों ही मेरे पास रखी हुई हैं। और बस इसे आप बनाइए, एंजॉय कीजिए। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना प्लीज़। और वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल को ज़रूर प्रेस करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और अगर ये वीडियो देख रहे हैं Facebook पे तो Facebook पेज को फॉलो करें, लाइक करें। Thanks for watching, bye bye.